करोना की महामारी पिछले साल किसी ने नाम भी नहीं सुना था और मुझे याद है भारत का पहला पेशन 30 जनवरी को आया लेकिन उसके पहले मैना बर मोधी जी हर कैबिनेट मीटिंग में ये बताते थे कि ये संकट गहरा है सारे दुनिया में आ सकता है हमें तैयारी करनी चाह केंद्रिय मंत्री प्रकाश जावडेकर के अनुसार देश के करोना आने के एक महीने पहले से ही प्रधान मंत्री मोधी इस बीमारी के बारे में अपनी हर कैबिनेट मीटिंग में बात कर रहे थे हाँ वो ही प्रधानमंत्री मोदी जो 24 वर्वरी को एहमदबाद में हजारों लोगों के साथ सोचल डिस्टिंसिंग की परवा किये बिना नमस्ते ट्रम बोल रहे थे और ये वही कैबिनेट है जिसने 4 मार्ज तक भारत में आने वाले सबी यात्रियों की ठीक से जांच तक नहीं शुरू की थी अगर पहले से मोदी जी अपनी कैबिनेट से इस परे में बात कर रहे थे तो फिर 24 मार्ज तक देश में एक भी कोविट केर सेंटर नहीं था और ना ही PPP किट्स पर ध्यान दिया गया था बलकि गलव्स जैसी महत्वपून्ट चीजें एक्स्पोर्ट की जा रही थी पर शायद मोदी जी को कोरोना से देशवासियों को बचाने से स्यादा लोगतांतरिक ढंक से चुनी कई सरकार गिराने में दिल्चस्कु थी अगर पहले से ही मोदी जी इस बिमारी के खत्रे से वाकिफ थे तो फिर क्यों 25 मार्च को इतने अनप्लाइन तरीके से लॉकडाउन अनाउंस किया गया जिससे भारत की अर्थ व्यवस्था की कमर तो टूटी ही साथ में लाखो प्रवासी मजदूरों की जिन्दगी नर्ख बन गई पर इस बिमारी पर कोई खास असर नहीं पड़ा जहां बाकी देशों में लॉकडाउन के बाद केसिस कम हुए हैं वही यहां आज तक्रीबन तीन लाख केसिस हैं और भारत करोना संक्रमन में विश्व में चौथे नंबर पर है जावडेकर जी तेश आपकी सरकार की विफलताओं को फूरी तरह से समझ चुका है इसलिए बहतर यह होगा कि आप सूचना मंत्री की पत की गर्मा को बनाई रखें और देश में गलत सूचना का प्रसारन ना करें